हाँ जी नमस्कार, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप लोग सभी? कोमल, नरेश, पूनम, शिवा, वीर, अमिता, मोनी, नरेंद्र, विष्णु, रंजीत, उत्तम, सोनू, रवीना, प्रशांत, अमन, जिया, नीलेश, विपिन, समर्थ, मदन, ठाकुर, सभी को गुड इवनिंग, राम राम, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। बसंत पंचमी की आप सभी को शुभकामनाएं। सरस्वती माँ सभी को खूब सद्बुद्धि दे, ज्ञान दे, विज्ञान दे, भंडार दे, ज्ञान का भंडार सबको मिले। चलो गुड मॉर्निंग भाई, गुड मॉर्निंग। ओके <clears throat> देखिए, हमने 10 दिन का अपना एक टारगेट सेट किया था, 10 दिन का टॉपिक का सीक्वेंस सेट किया था, और आज से अगले 10 दिन का शेड्यूल मैं आपको दिखा दूंगा कि अब हमारा अगला 10 दिन का सिस्टम किस प्रकार से चलना है, है ना। तो आज हम पढ़ने वाले हैं रेलगाड़ी, आज रेलगाड़ी चलाएंगे, है ना। और आपको एक चीज और बता देता हूं मैं, हमारे अगले 10 दिन का जो शेड्यूल रहना है वो कुछ इस प्रकार का रहेगा, ठीक है। तो आज मैं आपको रेलगाड़ी करवा रहा हूं, फिर इसके बाद समय कार्य करेंगे। समय कार्य में बारी बारी वाले जो सवाल आते हैं ना, ऑल्टरनेट, अगले 10 दिन का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए कि अगले 10 टॉपिक हम कौन से पढ़ने वाले हैं। इसके बाद क्षेत्रमिति, फिर प्रतिशत, फिर चक्रवृद्धि ब्याज, ठीक है। एक मिनट, इसमें कुछ थोड़ी सी दिक्कत आ रही है, एक मिनट रुकिएगा, एक मिनट रुकिए, थोड़ा सा मैं उसको रीस्टार्ट कर रहा हूं। आज रेल चलेगी, ठीक है। हाँ, और आज हम train में भी दो train वाले सवाल जो एक दूसरे को पार करती है उस प्रकार के सवाल आज करने वाले हैं, है ना। तो ये हमारे 10 दिन का शेड्यूल रहेगा, ठीक है। समय कार्य, बारी बारी वाले सवाल, क्षेत्रमिति, प्रतिशत में मतदान, चुनाव वाले सवाल, चक्रवृद्धि ब्याज में किश्त वाले, त्रिकोणमिति में लाल बटे कक्का वाले, अनुपात में साझेदारी पर आधारित सवाल लेंगे, आयु में भी अनुपात पर बेस्ड क्वेश्चन लेंगे, ज्योमेट्री में त्रिभुज समरूपता है ना, जो सिमिलैरिटी है उस पर बेस्ड, और भिन्न और बार वाले सवाल हम लेंगे। तो ये 10 टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं जो हमने चुने हैं, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और सिस्टम वही रहेगा, जीरो लेवल से daily notes, PDF, basic to advance, और आप कभी भी अटेंड करेंगे आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा।
आगे शुरू करने के पहले आपको बता दूं कि विनर्स की एप्लीकेशन पर 26 फरवरी से रेलवे का नया फाउंडेशन बैच स्टार्ट हो रहा है और ये अपने आप में बहुत ही बेहतरीन बैच होने वाला है because of facilities and fees. मात्र सात सौ निन्यानवे रुपए में आपको 11 सब्जेक्ट पढ़ाए जाएंगे, प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस करवाए जाएंगे, बेसिक से पढ़ाएंगे, जीरो लेवल से पढ़ाएंगे, नोट्स देंगे, 15 मॉक टेस्ट मिलेगा, है ना, और बहुत सुविधाएं हैं जो आपको इसमें मिलेगी। आप लाइव देख सकते हैं, लाइव देखिए, बाद में रिकॉर्डेड देखना है रिकॉर्डेड देखिए, सब सुविधा आपको मिलेगी। मात्र सात सौ निन्यानवे में 26 फरवरी से नया बैच स्टार्ट हो रहा है और नाम हमने रखा है इसका अमृत बैच। और 26 तारीख से ही मेरा maths का एक स्पेशल बैच भी स्टार्ट हो रहा है। अगर आप चाहें तो दोनों को साथ में ज्वाइन कर सकते हो। उस केस में फीस मात्र नौ सौ निन्यानवे रहेगी, ओनली ट्रिपल नाइन, ठीक है। और केवल maths का बैच आपको मेरा ज्वाइन करना है तो वो भी 26 से चालू हो रहा है। आप रेलवे के साथ लोगे तो आपको नौ सौ निन्यानवे मिल जाएगा, अलग से maths का बैच आपको लेना है तो फोर नाइनटी नाइन में मिल जाएगा, ठीक है। और परसों, कल शायद हो सकता है कि मैं क्लास ना लूं, कल मुझे कुछ काम है, कोशिश करूंगा क्लास में लूं, अगर नहीं हो पाएगी तो फिर हम परसों मिलेंगे। तो आज चौदह तारीख है, सोलह तारीख को मैं एक जानकारी, क्योंकि आपके मैं कंटिन्यू कमेंट्स देखते रहता हूं और जो आपकी तरफ से चीजें आती है, अभी एक सवाल ये उठ रहा है कि सर तैयारी किस चीज की करें, क्या ग्रुप डी को टारगेट बनाए, एनटीपीसी को टारगेट बनाए, या टेक्निकल को टारगेट बनाए, या सबको कैसे मैनेज करें। तो मैं 16 फरवरी को सेम अपने समय पे, आपको पता है कि मेरा टाइम तो 8 बजे ही रहेगा, है ना, तो रात 8 बजे हम मिलेंगे और उसका टॉपिक हमने रखा है कि क्या एक साथ सबकी तैयारी की जा सकती है, और अगर की जा सकती है तो किन तरीके से आप सबको मैनेज कर सकते हो, क्योंकि सारी वैकेंसीज आनी एक के बाद एक है। तो हम ऐसे ही चले कि सारी तैयारी एक बार अच्छे से हो जाए। तो परसों दो दिन बाद मैं ये शेड्यूल रख रहा हूं, एक सेशन ला रहा हूं कि हम इनका डिटेल्ड पोस्टमार्टम करेंगे कि किस तरीके से सभी परीक्षाओं को साथ में लेकर चला जा सकता है, उसकी हम बात करेंगे परसों के दिन, ठीक है। आज की क्लास की पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर करूंगा। अब यहां पे हम सारी बातें खत्म करते हैं और शुरुआत करते हैं train वाले सवाल की। लेकिन पहले थोड़ा सा बेसिक बताऊं क्या मैं आप लोगों को, पहले थोड़ा सा हम बेसिक समझ लेते हैं इस चैप्टर का। देखिए, पहले हम एक train चलाएंगे, फिर हम एक के बाद दो train भी ले आएंगे, है ना, दो दो train चलाएंगे। अब चलने वाली बात है तो ये बेसिकली पूरी तरह से एक टाइम, स्पीड और डिस्टेंस, यानी समय, दूरी और चाल पर आधारित सवाल इसमें आते हैं, है ना। हम जानते हैं Speed is equal to distance upon time, चाल बराबर दूरी बटे समय। लेकिन इस चैप्टर में होता क्या है कि सारी चीजें जो है बदल जाती है। जैसे डिस्टेंस है तो यहां पे जो train की लंबाई होगी उसको हम डिस्टेंस मानेंगे। यहां पे डिस्टेंस का मतलब होगा train की लंबाई, लेंथ ऑफ train. Train की लंबाई को क्या कहा जाएगा मेरे भाई? डिस्टेंस यानी दूरी। तो इस चैप्टर में दूरी का मतलब क्या होगा? train की लंबाई। इस चैप्टर में समय का मतलब क्या होता है? तो यहां हमेशा आप किसी ना किसी चीज को पार करोगे तो पार करने में लगा समय, क्रॉसिंग टाइम जो है वो यहां पे समय होगा। और चाल चाल ही है, स्पीड स्पीड ही रहेगी, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, है ना। इसके बाद आपको दो चीजें और क्लियर होनी चाहिए, और वो क्या है? तो वो है सापेक्ष चाल। ये आपको पता होना चाहिए, इसका बहुत ज्यादा महत्व है। इंग्लिश में हम इसको बोलते हैं रिलेटिव स्पीड, है ना। जब दो चीजें एक साथ चलती हैं, दो चीजें, अब भाई देखो दो चीजें हैं, या तो वो दोनों समान दिशा में जाएंगी या फिर वो दोनों विपरीत दिशा में जाएंगी। जब दो चीजें एक साथ चलती हैं तो उनकी चाल को सापेक्ष चाल कहते हैं। एक ही दिशा में जाएंगी तो समान दिशा, विपरीत दिशा में जाएंगी विपरीत दिशा। अब यहां पर क्या होता है कि जब दो train चलती हैं, है ना, जब दो train चलेंगी तो आप याद रखना या तो उनकी दिशा समान होगी, या तो सेम डायरेक्शन होगी, या फिर उनकी दिशा विपरीत होगी, उनकी डायरेक्शन ऑपोजिट होगी। ठीक है, समान दिशा और विपरीत दिशा, हम दो train की बात कर रहे हैं तो हम उनकी लंबाई को हमेशा जोड़ेंगे। समान दिशा में चाल हमेशा घटाई जाती है, बराबर में पार करने में लगा समय। विपरीत दिशा में हम हमेशा क्या करते हैं, चाल हमेशा जोड़ते हैं, बराबर में पार करने में लगा समय। ये अच्छे से नोट कर लेना। train में सबसे ज्यादा जो सवाल आपको करने हैं वो इन्हीं से करने हैं, है ना। दो train होगी, train के साथ आदमी होगा, दो train जा रही है, उसमें से एक धीमी train में बैठा हुआ आदमी को पार करना है। मैं लगभग train के 80% सवाल इन दो फॉर्मूले से करवा देता हूं, है ना। कहीं ना कहीं हम इससे कनेक्ट करके सवालों को हल कर सकते हैं, बस ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, समान दिशा में L1 plus L2 S1 minus S2 is equal to time, और विपरीत दिशा में क्या हो जाएगा, L1 plus L2 S1 plus S2 is equal to time. अच्छा, एक बात और आपको पता होनी चाहिए कि जब भी चाल किलोमीटर प्रति घंटे में दी हो तो आप पांच बटे अट्ठारह का गुणा करते हो, जिससे वो क्या बनता है, जिससे वो मीटर पर सेकंड बनता है।
और इसी प्रकार अगर कभी आपको चाल मीटर पर सेकंड में दी है और उसको 18 बटे पांच से गुणा करोगे तो वापस किलोमीटर प्रति घंटे में बदलेगा। ये दोनों बातें आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। किलोमीटर प्रति घंटे में दिया है, पांच बटे अट्ठारह से गुणा करिए, मीटर पर सेकंड बनेगा। मीटर पर सेकंड दिया है, अट्ठारह बटे पांच से गुणा करिए, वापस वो किलोमीटर प्रति घंटे में बदल जाएगा। तो एक तो ये चीज की आपको काफी जरूरत पड़ेगी, इन दोनों से हम सभी प्रकार के प्रश्नों को सॉल्व कर लेंगे। और ये आप याद रखना, एल का मतलब है यहां पे लेंथ यानी लंबाई। दोनों train की लंबाई हमेशा जुड़ेगी, बराबर में पार करने में समय हमेशा आएगा, बस दिशा को देखकर हम तय करेंगे कि चाल जुड़ेगी या घटेगी। और इकाइयों का बहुत ध्यान रखना, यूनिट्स का इस चैप्टर में बहुत ध्यान रखना कि क्या चीज किलोमीटर में दी है, यूनिट्स मतलब इकाई, क्या किलोमीटर में दिया है, क्या मीटर में दिया है, क्या सेकंड में दिया है, क्या घंटे में दिया है, क्या मिनट में दिया है, इसका बहुत ध्यान रखना है, ठीक है। बाकी अब चीजें हम प्रश्नों के साथ करेंगे, ज्यादा बेहतर सीखेंगे। तो आइए पहला सवाल हम उठाते हैं, 250 मीटर। और मैं एक चीज और बता दूं कि यह चैप्टर ज्यादातर मीटर और सेकंड में ही चलता है, है ना। यह चैप्टर मीटर और सेकंड में ही चलता है, तो वो थोड़ा सा आपको इकाइयों पर विशेष ध्यान देना पड़ेगा। ओके, चलिए, दो train है, उनकी चाल दी हुई है कि एक 250 मीटर लंबी train है, एक 400 मीटर लंबी train है, एक की चाल 40 है, एक की चाल 30 है, और एक ही दिशा में जा रही है, यानी समान दिशा में जा रही है। तो मुझे बताइए कि समान दिशा का फॉर्मूला अब भी बताया था मैंने आपको, समान दिशा में चाल घटती है, बराबर में पार करने में लगा समय। अब मैंने आपसे क्या कहा था, देखो ये मीटर में है, ये मीटर में है, ये किलोमीटर प्रति घंटे में है और ये भी किलोमीटर प्रति घंटे में है। तो भाई दूरी अगर है या लंबाई की इकाई है तो या तो मीटर में हो या किलोमीटर प्रति घंटे में हो, दोनों अगर होंगे तो कैसे चलेगा, उसको तो सेम करना पड़ेगा ना। क्लियर? तो अब हम क्या करेंगे, हम ऐसा करते हैं, एक इस फॉर्मूले की बात कर रहा हूं मैं, एक की लंबाई 250 है, एक की लंबाई 400 है, विपरीत दिशा समान दिशा है तो चाल घटेगी, तो 40 में से 30 घटेगा। अगर आपकी परमिशन हो तो मैं डायरेक्ट 10 लिख दूं, क्योंकि S1 minus S2 40 में से 30 गया 10, पर क्योंकि ये किलोमीटर प्रति घंटे में है तो मुझे इसको पांच बटे अट्ठारह से गुणा करना पड़ेगा। मैंने आपसे पहले ही कहा कि अगर कोई चाल किलोमीटर प्रति घंटे में है उसको पांच बटे अट्ठारह से गुणा करिए, वो किसमें कन्वर्ट होगा, मीटर पर सेकंड में, ये ध्यान रखना। तो इससे आएगा आपको पार करने में लगने वाला समय। बस इसको सॉल्व कर लो।
ये हो गया आपका 650, ये 18 पलट के ऊपर आ जाएगा और 10 और 5 कितना हो जाएगा, 50 हो जाएगा। ठीक है भाई, यहां तक बात। आपके जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, 5 से ये कैंसिल हो जाएगा 13 बार। ठीक है, अब यहां पर इन्होंने एक चीज और कही है, आपको पता है कि हमारा प्रश्न जो है हमने क्योंकि मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट किया है तो जो भी हमारा आंसर आना है वो सेकेंड में आना है। ठीक है, जो भी हमारा आंसर आएगा वो किसमें आएगा, सेकंड में आएगा। लेकिन इन्होंने आपसे किसमें पूछा है, इन्होंने आपसे पूछा है मिनट में। अब देखो थोड़ा सा आंख नाक कान खुला रखना पड़ेगा। इससे आंसर मुझे किसमें मिलेगा, इससे मुझे आंसर मिलेगा सेकंड में, और सेकंड को मिनट में बदलने के लिए 60 का भाग देना पड़ेगा। हम चाहे तो यहीं पे 60 का भाग दे दें, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि हमने 60 का भाग क्यों दिया। आंसर सेकंड में आएगा, मुझे मिनट में देना है, इसलिए 60 का भाग देना पड़ेगा। ठीक है, अब सॉल्व कर लो तो ये कैंसिल हो जाएगा 6 से 3 बार, ये कैंसिल हो जाएगा 6 से 10 बार, 13 का 3 गुना 39, 10 का भाग दोगे तो 3.9। सो आंसर is 3.9 minute. सी आपके प्रश्न का आंसर है 3.9, 3.9। आया आनंद भाई, फिर से मैं बता रहा हूं हम क्या करेंगे, बस आप तो इन दोनों चीजों को फिलहाल दिमाग में रखें, मैं सब सवाल लगभग इन्हीं से करा दूंगा। दोनों की लंबाई हमेशा जुड़ेगी, बराबर में पार करने में लगा समय आएगा, समान दिशा में चाल घटती है, विपरीत दिशा में चाल जुड़ती है, बस इतनी सी चीज आपको याद रख लेनी है, है ना। दोनों की लंबाई रख दी, दोनों की चाल समान दिशा है बोला हुआ है, है ना, वे एक ही दिशा में जा रही हैं, तो 40 में से 30 घटेगा, 10 आएगा, क्योंकि 10 किलोमीटर प्रति घंटे में है, मैंने मीटर पर सेकंड में बदला, तो जो भी आंसर आएगा वो सेकंड में आएगा। पर वो पूछ रहे हैं हमसे मिनट में, तो हमें 60 का और भाग देना पड़ा, सो आखिरी में जो आंसर आएगा वो किसमें आएगा, मिनट। डन, कोनो दिक्कत परेशानी? वेरी गुड। चलिए आगे, टाइप 2 है, सवाल को ढंग से पढ़ेंगे। समान दिशा का ही सवाल है लेकिन कंडीशन थोड़ी अलग है। एक्स और वाई दो train है जिनकी चाल दी हुई है और एक ही दिशा में चल रही है, तो एक्स और वाई से, अच्छा एक्स और वाई दो अलग अलग बिंदु हैं, स्थान है, तो एक का नाम मैंने एक्स रख दिया, एक का नाम मैंने वाई रख दिया। दो train है, तो एक्स से जो train चली उसकी चाल है 32 किलोमीटर प्रति घंटे, और जो वाई से चल रही है उसकी चाल है 26 किलोमीटर प्रति घंटे, और एक ही दिशा में जा रही है, मतलब इधर से वाली train भी इधर जा रही है, ये वाली train भी इधर जा रही है।
Y से X की दूरी कितनी है, तो दोनों के बीच में दूरी है 42 किलोमीटर, और वे Y से किसी बिंदु Z पर मिलती है तो Z से Y की दूरी कितनी है। देखो दोनों train इधर जा रही है तो दिखती बात है कि इनकी मुलाकात यहां कहीं पे हुई है ना, यहां से यहां कहीं पे मुलाकात हुई और इस बिंदु का नाम Z है। तो आपसे पूछा है कि Y से लेकर Z तक की दूरी ज्ञात करें। अब ये सवाल पढ़ोगे आपको लगेगा यार ये तो बड़ा कठिन सवाल दे दिया, लेकिन अभी जब हम सॉल्व करेंगे तो इजी बनेगा और लॉजिक समझने की कोशिश करेंगे तो और इजी बनेगा। देखिए भाई, आप एक बात समझे, मैंने क्या कहा, जब दो चीजें समान दिशा में जा रही है तो सापेक्ष चाल लगेगा। तो अगर दोनों की लंबाई नहीं दी हुई है तो हम दोनों का एक्चुअल में सापेक्ष चाल को चाहिए होता है अंतर, सापेक्ष चाल में हमें चाहिए होता है डिफरेंस ऑफ डिस्टेंस, है ना। तो और नीचे आ जाएगा समान दिशा है तो सापेक्ष चाल। इससे मुझे क्या पता चलेगा कि दोनों कितनी दूर मुलाकात करेंगी। देखो होगा क्या, ये train यहां से निकली, ये train यहां से निकली, दोनों जा रही है। जो train पीछे है उसकी चाल ज्यादा है, <clears throat> जो आगे उसकी चाल कम है, यानी एक ना एक समय ऐसा जरूर आएगा कि पीछे वाली train जो है आगे वाली train को पार कर जाएगी। तो भाई ये यहां पहुंची और ये यहां पहुंची, तो दोनों की जेड बिंदु पे मुलाकात हो गई। अगर पीछे वाली train स्लो होती तो ये जीवन में ना मिल पाए, पर पीछे वाली train फास्ट है, आगे वाली स्लो है, तो ये मिला तो लेगी भाई, कब मिलाएगी नहीं पता, वही हमें पता लगाना है। तो देखो <clears throat> दोनों के बीच में कितने किलोमीटर का फर्क है, 42 का। समान दिशा में चाल घटेगी तो 32 में से आपने 26 घटा दिया तो कितना आ गया, 6। तो 6 से मैंने भाग दिया, यानी 7 घंटे बाद इनकी मुलाकात हो जाएगी, या 7 घंटे बाद पीछे वाली train आगे वाली train को पार कर जाएगी। कितने घंटे बाद, 7 घंटे बाद। इसका मतलब इसको यहां से यहां तक पहुंचने में 7 घंटे लगा, इसको यहां से यहां तक पहुंचने में 7 घंटे लगे। तो आपसे पूछा है कि भैया तुम तो ये वाली दूरी बता दो, है ना। तो इस train को यहां तक जाने में 26 की चाल से 7 घंटे लगे, 26 की चाल से 7 घंटे लगे, तो 7 इंटू छह बयालीस, चौदह और 4 अट्ठारह, तो यहां से यहां तक की दूरी कितनी है, 182 किलोमीटर, 182 किलोमीटर। सी आपका आंसर। बताओ कोई तकलीफ है भाई?
आया आनंद। और मैं चाहता हूं कि आप रटो नहीं, लॉजिक समझो तो मजा है, है ना, क्योंकि सवालों का अंत है नहीं, आपको पता है maths में सवाल कितने भी आ सकते हैं, कहीं से भी आ सकते हैं। लॉजिक्स अगर हमारे अच्छे हैं, कैसा भी सवाल आएगा बनेगा। तो लॉजिकल मजबूत होइए, सोचिए और पूछिए कि ऐसा क्यों, तो मजा है समझने में, है ना। जब दो चीजें चलती है तो उनका अंतर लेते हैं, सापेक्ष चाल लेते हैं, इससे पता चलता है कितने घंटे बाद उनकी मुलाकात होगी। सात घंटे बाद, यहां से यहां तक सात घंटे की दूरी, 26 की चाल से सात घंटे में कितना हो जाएगा, 182, 182। चलिए, 46 किलोमीटर पर आवर और 36 किलोमीटर पर आवर की गति से समान लंबाई की दो ट्रेनें समानांतर रेखाओं पर एक ही दिशा में यात्रा कर रही है। देखो, सबसे पहले train वाले चैप्टर में दिशा पकड़ना जरूरी है, एक ही दिशा, तो आपके एंटीने खड़े हो जाने चाहिए कि समान दिशा का सवाल है, है ना। अब समान दिशा है, तेज train धीमी train को 36 सेकंड में पार करती है, प्रत्येक train की लंबाई बताइए। समान दिशा में L1, L2, S1, S2 बराबर में समय, ठीक है। इन्होंने क्या कहा, समान लंबाई की दोनों train है, है ना, दोनों train की लेंथ सेम है, यानी इसकी लेंथ अगर x है तो इसकी लेंथ भी क्या है, x है, ठीक है। चाल का अंतर लेंगे, 46 में से 36 गया तो यह आ गया भैया 10 इंटू पांच अट्ठारह, बराबर में पार करने में लगा समय विच इज 36 सेकेंड्स। इस पूरे को उठा के मैं यहां ले जाऊं, है ना, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 2x, ये हो जाएगा आपका 50, ये आ जाएगा 18, ये आ जाएगा 36। 18 से कैंसिल हुआ दो बार, दो से ये कैंसिल हो गया दो बार, तो x की वैल्यू 50, यानी प्रत्येक train की जो लंबाई है वो कितनी होगी, 50 होगी, 50 होगी। <clears throat> वेरी गुड, ठीक है, समझ आ गया सभी को। दोनों की लंबाई समान दी हुई थी। SSC GD का पिछला सवाल भी था और ये वाला सवाल भी SSC GD का है। पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटे की यात्रा करने वाली एक train 10 बजे बॉम्बे से निकलती है। 75 की गति से उसी दिशा में यात्रा करने वाली train दोपहर 12 बजे मुंबई से शुरू होती है। मुंबई से कितनी दूर मिलेगी? देखो हुआ क्या, ये बॉम्बे है, दोनों train निकल यहीं से रही है, दोनों train निकल बॉम्बे से रही है, पर एक train 10 बजे निकली और अगली train 12 बजे निकली। जो train 10 बजे निकली उसकी चाल है 65 किलोमीटर पर आवर, और जो 12 बजे निकली उसकी चाल है 75 किलोमीटर पर आवर, है ना। तो आपसे कहा है कि बंबई से कितनी दूर इनकी मुलाकात होगी। तो पहले तो हमें यह पता लगाना पड़ेगा कि बॉम्बे से कितनी दूर के लिए कितना समय तक ये चलेगी, है ना। आप सोच कर देखिए, देखो फिर से सवाल समान दिशा का है क्योंकि दोनों ही train बॉम्बे से निकल रही है, एक 10 बजे निकली एक 12 बजे निकली, यानी निकली तो दोनों बॉम्बे से, है ना। तो समान दिशा का क्वेश्चन है। अगर train की लंबाई नहीं दी हुई है तो दोनों के बीच का अंतर तो दिया रहेगा। ऐसे केस में आप अंतर भी ले सकते हो कि दोनों के बीच का अंतर कितना है। नीचे लेंगे समान दिशा है यानी ये बराबर में आएगा, इससे हमें मिलेगा कि उन्हें कितना समय लगेगा पार करने में। अब मुझे एक बात बताओ, देखो ध्यान से समझना, एक train 10 बजे निकली, एक 12 बजे निकली, तो जो train 10 बजे निकली सोचो वो यहां पहुंच गई, है ना। जब 10 बजे निकली तो वो यहां पहुंच गई, और जब 12 बजे ये वाली train यहां थी तब 12 बजे एक train यहां से निकली, है ना। भाई ये वाली train तो 2 घंटे आगे है ना, ये तो पहले ही आगे निकल गई है। तो अगर पहली वाली train की चाल 65 है, 65 है, तो वो तो ऑलरेडी 2 घंटे आगे चल रही है। एक घंटे में 65 तो 2 घंटे में कितना, तो 2 घंटे में 130 किलोमीटर। तो 10 बजे वाली train 12 बजे यहां है और 12 बजे अब एक train यहां निकलेगी, यानी 2 घंटे का समय बीत गया है। 10 बजे वाली train 12 बजे कहां होगी, तो एक घंटे में 65 तो 2 घंटे में 130, 65 का दुगना। <clears throat> तो देखिए दोनों train में अब 130 किलोमीटर का अंतर है, और क्योंकि ये किलोमीटर में है तो ये भी किलोमीटर और घंटे में होगा, कोई दिक्कत नहीं है। नीचे S1 minus S2 दोनों का अंतर ले लो, तो दोनों का अंतर कितना है 10, यानी दोनों train एक दूसरे को कितने घंटे बाद पार करेगी, तो आंसर आएगा 13 घंटे बाद। लेकिन आपसे समय नहीं पूछा है, है ना, आपसे यह पूछा है कि बताओ कितनी दूर मिलेगी, ठीक है। तो आप ये बताइए कि बंबई से कितनी दूर, देखो ये वाली train तो यहां पहुंच गई, बंबई वाली train अब निकल रही है, तो बंबई से कितनी दूर इनकी मुलाकात होगी, तो बंबई से कितनी दूर, तो बंबई पे जो train अभी खड़ी है उसकी चाल है 75, तो 75 की चाल से 13 घंटे बाद इनकी मुलाकात होगी, तो केवल 75 का गुणा करना है। 13 पंजे पैंसठ, कैरी हो गया 6, 13 इंटू सात इक्यानवे, इक्यानवे में 6 जोड़ दिया संतानवे, तो बॉम्बे से 975 किलोमीटर दूर इनकी मुलाकात होगी, यानी एक दूसरे को पार करेंगी।
क्लियर? वेरी गुड। ठीक है भाई, आपसे कहेंगे कि इस train से कितनी दूर, तो पैंसठ का गुणा कर देते। बॉम्बे से कितनी दूर, क्योंकि बॉम्बे वाली train तो अब निकल रही है ना, तो ये 75 की चाल से 13 घंटे तक चलेगी, तो 13 घंटे में कितनी दूरी तय कर लेगी, तो 975 की दूरी तय कर लेगी। ठीक है, वेरी गुड। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव, संपर्क क्रांति। देखो कभी भी जब दो train अलग अलग समय पर चले ना, तो पहले उनके बीच का अंतर आइडेंटिफाई करो कि यार एक train तो आगे निकल गई, वो कितनी आगे है, ये पता लगाना सबसे जरूरी है। बस समान दिशा होगी ही तभी तो एक दूसरे को पार करेंगी। सापेक्ष चाल का भाग दीजिए, समय पता चल जाएगा। तो अंतर निकालना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलो हाँ, कोई बोल रहा है कि 130 किलोमीटर तो पहले ही चल गई, तो 130 तो ये चली ना भाई, बॉम्बे वाली train तो यही खड़ी है और वो 13 घंटे बाद यहां पहुंचेगी, तो उस इस 975 के अंदर 130 पहले से शामिल है और 130 से हमें फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि ये तो इन दोनों का अंतर था और हमने तो यहां से ही नाप दिया ना कि यहां तक की दूरी कितनी है, तो 130 तो उसके अंदर आ रहा है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। हाँ जी, संपर्क क्रांति चौदह बजकर तीस मिनट पर पिचहत्तर की रफ्तार से दिल्ली से चेन्नई निकली, जबकि राजधानी उसी दिन सोलह तीस पर नब्बे से दिल्ली से चेन्नई के लिए रवाना हुई। अच्छा, ये भी दिल्ली से चेन्नई के लिए ही निकली। दिल्ली से कितनी दूर दोनों train मिलेंगी? देखो दोनों train ही दिल्ली से निकल रही है भाई। एक train चौदह बजकर तीस मिनट पर निकली, अगली train सोलह बजकर तीस मिनट पर निकली, और निकली दिल्ली से ही है, है ना। एक train की चाल पिचहत्तर है, एक की चाल नब्बे है, एकदम सेम सवाल है, कोई अंतर नहीं है। मैं चाहता हूं कि आप लोग इसका आंसर दें। एकदम सेम क्वेश्चन, कोई अंतर नहीं है पिछले सवाल और इस सवाल में। करिए। गुड। 900 आंसर देने वाले बहुत बहुत बधाई के पात्र हैं। 900 बिल्कुल करेक्ट आंसर है और ये railway group d का सन 2022 का आया हुआ सवाल है।
वेरी गुड भाई, चौदह तीस यानी दोपहर का ढाई और शाम का साढ़े चार, यानी ये वाली train जो है जब ये निकलेगी तब तक दो घंटे चल चुकी होगी और इसकी चाल कितनी है 75, है ना। तो ये दो घंटे इससे आगे है, दो घंटे पहले निकली 75 की चाल से, 75 का डबल, मतलब ये train यहां पहुंच गई तब ये चलेगी, है ना, क्योंकि ये तो ढाई बजे निकल गई। तो जब ये train यहां पहुंची तब ये train निकलने का विचार कर रही है, यानी दोनों में 150 किलोमीटर का अंतर है। तो दोनों में 150 किलोमीटर का अंतर है, दिशा समान है, सापेक्ष चाल लेंगे, अंतर लेंगे, 90 में से अगर 75 घटाएंगे तो मैं डायरेक्ट 15 लिख दूं तो इससे आ जाएगा 10 घंटे, यानी 10 घंटे बाद उनकी मुलाकात होगी। क्योंकि दिल्ली से पूछा है तो ये वाली train बाद में निकली तो दिल्ली से कितनी दूर मिलेगी, तो दिल्ली से जब आखिरी train निकली उसकी चाल क्या है 90, तो 90 का गुणा कर दीजिए, दिल्ली से 900 किलोमीटर दूर इनकी मुलाकात होगी। ये आपका बिल्कुल सही आंसर है, 900 किलोमीटर फ्रॉम दिल्ली। डन। चलिए टाइप नंबर फोर, जब दो ट्रेनें विपरीत दिशा में हो। हमने जो पिछले पांच सवाल करे हैं ये समान दिशा वाले थे, अब हम आ रहे हैं विपरीत दिशा पे। और विपरीत दिशा के बारे में मैं फिर बता दूं कि विपरीत दिशा में चाल हमेशा जुड़ती है, विपरीत दिशा में स्पीड हमेशा प्लस होती है, यह ध्यान रखना। हाँ, अजय मिश्रा कह रहे हैं सर मैं अभी train में हूं, घर जा रहा हूं और train का ही टॉपिक पढ़ रहा हूं। बहुत बढ़िया, तुम्हें ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। जितने लोग इस समय देख रहे हैं उसमें सबसे ज्यादा समय समझ में आएगा हमारे अजय मिश्रा भाई को, क्योंकि train में बैठकर ही train चैप्टर पढ़ रहे हैं। इससे अच्छा और क्या हो सकता है। हाँ, अठारह बटे पांच, पांच बटे अठारह हमें तब लाना है जब इकाइयां अलग अलग हो, इकाइयां सेम है तो उसकी जरूरत नहीं है। चलो हो गया। दो train है, विपरीत दिशा है, चाल है, सब तो दिया है। देखो ऊपर वाले का दिया हुआ सब कुछ तो है, दोनों की लंबाई दी है, दोनों की चाल दी है, तो और क्या चाहिए, समय बता दो। तो एक की लंबाई कितनी है 125, एक की लंबाई कितनी है 375। अब ये मीटर में है, देखो अब जैसे ये दोनों मीटर में है और ये किलोमीटर प्रति घंटे में है, तो अब यहां पे होगा तो ये आएगा 81, एक की चाल है 63। अब ये किलोमीटर प्रति घंटे में है तो इसको मुझे मीटर पर सेकंड में बदलना पड़ेगा, क्योंकि इसको मीटर पर सेकंड में बदलना पड़ेगा इसलिए पांच बटे अट्ठारह का गुणा करना पड़ेगा, है ना। चलो तो ये हो गया तीन चार पांच, इसको जोड़ा तो कितना आया भैया 500 आया, ये 18 ऊपर आ जाएगा, पांच नीचे रह जाएगा, तीन और एक हो जाएगा चार, आठ और छह हो जाएगा चौदह। तो पांच से कैंसिल होगा ये सौ बार, अठारह से कैंसिल होगा आठ बार, आठ से कैंसिल होगा साढ़े बारह बार। तो आफ्टर साढ़े बारह घंटे they will cross each other, sorry घंटे बोल रहा हूं, second. After 12.5 seconds they will cross each other. Metre per second आ गया ना, तो आंसर आपका सेकंड में आएगा। तो आफ्टर 12.5 साढ़े बारह मिनट सेकंड के बाद एक दूसरे को पार करेंगे। Very good, very easy, done. कौन दिक्कत? अगला सवाल, बहुत अच्छी बात है भाई। समान लंबाई की दो train है, उनकी चाल दी है, विपरीत दिशा दी है, 12 सेकंड में पार कर जाती है, हर train की लंबाई बताइए। देखो दोनों train की लंबाई कैसी है, सेम है, एक S1 है एक S2 है, बराबर में टाइम है, है ना। तो एक की चाल है लंबाई x है, दूसरे की भी x है। 90 और चौवन, तो 90 और चौवन कितना हो जाएगा, 90 और चौवन हो जाएगा। चलो विपरीत दिशा है तो ये दोनों जोड़ लेंगे और इसको गुणा कर लेंगे ताकि मीटर पर सेकंड में आ जाए, और इधर आ जाएगा पार करने में लगा समय विच इज 12 सेकेंड्स, है ना। तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 2x। ये क्या हो जाएगा भाई, एक काम करो ना, इसको पूरे को उठा के उधर ही ले जाओ, ये पूरे को उठा के इधर ही ले जाओ, तो 12 तो अपनी जगह है ही, इसको भी ले आओ, तो 9 और 5 14 यानी 144 और 5 18, ठीक है, काटा पीटी, 18 से कैंसिल कर दो 8 बार, 2 से कैंसिल कर दो 6 बार, 6 8 48, 48 का 5 गुना 240। तो प्रत्येक train की जो लंबाई है दैट इज 240, 240 मीटर। दोनों की लेंथ सेम थी, दोनों की लंबाई बराबर थी, ऐसा कहा गया है आपसे, ठीक है। चलें आगे, नेक्स्ट देखिए, 110 90 दो train विपरीत दिशा 5.4 सेकंड में पार किया, एक की लंबाई 130, दूसरी की लंबाई क्या है। वेरी गुड। देखो एक train की लंबाई 130 है, दूसरे की नहीं पता, एक की चाल 110 है, एक की चाल 90 है, और फिर 130 मीटर में है, ये किलोमीटर में है, विपरीत दिशा में चाल जुड़ेगी, एक दूसरे को पार करा है तो मीटर पर सेकंड में बदलना पड़ेगा, और कितने सेकंड में पार करा है 5.4। तो मुझे नहीं लगता है कि इसमें मेरी कोई जरूरत है, आप आराम से इसका आंसर निकाल सकते हो, तो जल्दी से निकालो, देखते हैं कौन सबसे पहले करेक्ट आंसर देता है।
हाँ ठीक है, ओके। आर्मी की क्लास ठीक है, चालू कराते हैं। आप विनर्स डिफेंस एकेडमी को सब्सक्राइब कर लो, आर्मी की हम क्लास लगवा देते हैं उस पर। हम्म चलो देखते हैं क्या आएगा। ये तो हो जाएगा आपका 130 और एक train की लंबाई नहीं पता। ये हो गया आपका 200, 5, 18 और चौवन बटे दस। इसको मैंने लिख दिया चौवन बटे दस। बस इसको सॉल्व कर लो, है ना। तो जीरो से जीरो गया, 18 से कैंसिल हो गया तीन बार, पांच का तीन गुना पंद्रह, पंद्रह का दुगना हो गया तीन सौ, तो ये आ गया 130 प्लस एक्स और इधर आ गया आपका 300। 300 में से अगर एक 130 है तो दूसरी train की लंबाई 170 होगी। 170 इज द आंसर. 170 बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा आपका। ठीक, चलिए टाइप नंबर फाइव है क्वेश्चन का, लंबाई दी है एक दूसरे की ओर एक सौ बासठ, एक सौ आठ, दोनों के बीच की दूरी 300। ये train कितने समय में पार करेगी? ओके, मेंस का बहुत बढ़िया सवाल है भाई। टीयर टू का मतलब क्या होता है? मेंस। तो SSC cgl mains का सवाल है, लेकिन मैं करके बताऊंगा तो आप बोलोगे सर इतना आसान सवाल मेंस में क्यों पूछते होंगे ये लोग। ठीक है, <clears throat> चलो बता दूं। देखो आप एक काम करो, आप पहले ऐसे समझो कि एक train ये खड़ी है, ठीक है, दूसरी train ये खड़ी है, और दोनों के बीच में कुछ रखा है या डिस्टेंस है। एक की लंबाई 450 है, एक की लंबाई 300 है, और दोनों train के बीच की दूरी भी कितनी है? 300 है। तो यहां पे टोटल डिस्टेंस क्या मानी जाएगी? टोटल डिस्टेंस यहां से यहां तक मानी जाएगी, है ना। उनके बीच की जो दूरी है वो भी लेना है, बस इतना सही काम है। तो देखो 300 और 300, 600 और 450, यानी टोटल दूरी आ गई 1050। एक दूसरे की ओर आ रही है, देखो एक दूसरे का मतलब होता है एक दूसरे की तरफ, यानी विपरीत दिशा, एक इधर से और एक इधर से, विपरीत दिशा। विपरीत दिशा में चाल जुड़ेगी, तो एक की चाल है एक सौ बासठ, एक की चाल है 108, और किलोमीटर प्रति घंटे को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लेते हैं। बस इससे सीधा आंसर की प्राप्ति आपको हो जाएगी।
एक हजार पचास आ गया, ये अट्ठारह पलट के ऊपर जाएगा, पांच आपका नीचे रह जाएगा, ये दोनों जुड़ेंगे तो आठ दो दस, छह और एक सात, दो और एक तीन, तो ये आ जाएगा आपका तीन सौ सत्तर, सॉरी दो सौ सत्तर, ठीक है ना, ये दो सौ सत्तर आ गया, बस खत्म काम, सॉल्व कर लो। तो देखो <clears throat> जीरो से जीरो गया, सत्ताईस के पहाड़े में, या फिर एक काम करो पांच से इसको उड़ाओ तो ये आ गया इक्कीस, नौ दूनी अट्ठारह, नौ तिया सत्ताईस, तीन इंटू सात, और सात का दुगना कितना आ गया चौदह, तो दोनों एक दूसरे को चौदह सेकंड में पार कर जाएगी, आंसर है। उनके बीच का जो गैप है वो भी जोड़ लेना है, बस इतना सा काम था, बाकी कुछ नया नहीं था। 14 seconds is the right answer, ठीक है। बहुत ज्यादा आसान टॉपिक है, कभी इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आनी। चलिए अगला देखिए, एक train स्टेशन ए से स्टेशन बी की ओर 200 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चली, 45 मिनट बाद स्टेशन बी से ए की ओर 35 की गति से दूसरी train चली, दोनों के बीच की दूरी 855 है, दोनों train ए पर ए से कितनी दूरी पर मिलेगी? देखिए यह सवाल हमने अभी थोड़ी देर पहले ही किया था, उसी को थोड़ा अलग भाषा में आपको दिया जा रहा है। ये स्टेशन ए है, ये स्टेशन बी है, दोनों के बीच की दूरी कितनी है? दोनों के बीच में दूरी है 855 किलोमीटर, ठीक है। आ, ए से जो चलती है, इधर वाली train जो चल रही है वो 200 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से भाग रही है, और जो उधर से छूटी है 45 मिनट बाद, इधर से जो train निकली है ये 35 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से इधर भागेगी, है ना। और दोनों के बीच की दूरी 855 है, एक दूसरे को ए से कितनी दूरी पर मिलेगी? सवाल क्लियर है सभी को? अब हमने यहां पे सवालों में क्या सीखा है कि हमें यह देखना है, हाँ हमें यहां पे यह देखना है कि जब आपकी दूसरी train निकलती तब तक भाई 45 मिनट बाद वो निकली है ना, तो 45 मिनट तक ये तो चलेगी ना, तो 200 चाल है, 45 मिनट में कितनी दूरी तय करेगी? मिनट को घंटे में बदलने के लिए 60, 15 तिया 15 इंटू चार, यानी जब वो train निकलेगी तब तक इसको आराम कहां है, ये तो यहां आ गई, 150 किलोमीटर की दूरी इसने तय कर ली है ना। आप पढ़ो ध्यान से, 45 मिनट बाद वो train निकलती है, तब तक वो तो चलेगी ना, वो किसकी रास्ता देखेगी, वो तो चलेगी, ठीक है। हाँ तो अब ये बताओ कि 855 दोनों की दूरी थी, 150 दूरी कम हो चुकी है, तो ये 5 आ गया, 5 में से 5 गया, 8 में से एक 7 गया, यानी अब दोनों के बीच की दूरी कितनी बची है? अब दोनों के बीच की दूरी 705 बची है, है ना। और सापेक्ष चाल तभी लगाओगे जब दोनों चीजें चले, एक चल रही एक रुकी है, क्या करोगे? तो अब दोनों के बीच में 705 की दूरी है और अब दोनों मूविंग है, दोनों दौड़ रही हैं, <clears throat> दोनों के बीच की दूरी 705, दिशा विपरीत है तो जुड़ेगा, 200 प्लस 35 कितना आ जाएगा? 235 आ जाएगा। तेईस तिया उनहत्तर और पांच तिया पंद्रह, ये एग्जैक्ट कटेगा 3 बार, यानी भैया 3 घंटे बाद इनकी मुलाकात हो जाएगी, 3 घंटे बाद यहां कहीं पे ये मिलेंगे। पर सवाल है ए से कितनी दूर, ए से कितनी दूर? तो देखो 3 घंटे ये और 45 मिनट वो पहले चली थी। आप तो ये सोचो कि 3 घंटे में ये कितना चलेगी, यहां से 3 घंटे तक, यानी ये कितना चलेगी, ये 600 चलेगी और 150 पहले ही चल चुकी है, तो टोटल कितनी दूर, 750। भाई मैं ये पता लगा लूं ना कि इस बिंदु से और कितना, तो यहां से 3 घंटे बाद मुलाकात होगी, 3 घंटे बाद एक दूसरे को काटेंगी, पार करेंगी, तो 3 घंटे में ये वाली train 200 की स्पीड से 600 चल जाएगी, 150 चल चुकी है, तो ए से कितनी दूर मिलेंगे? ए से मिलेंगे 750 किलोमीटर दूर। 750 is the right answer. ठीक है, अमन ठाकुर का सवाल है कि सर पांच बटे अट्ठारह ही क्यों लेते हैं? बता देते हैं हम आपको अमन। ठीक है, देखो पांच बटे अट्ठारह का कंसेप्ट कहां से आया? आप सवाल पढ़ो, जिनसे बन रहा है पढ़ो, जिनको पता है इधर मत देखो, जिनको नहीं पता है वो देखो कि किलोमीटर प्रति घंटे में पांच बटे अठारह का गुणा करने पे मीटर पर सेकंड क्यों आता है। भाई आपके पास चाल है 1 किलोमीटर में 1 घंटे कि 1 घंटे में 1 किलोमीटर वो चल रही है। अब मुझे इसको बदलना है मीटर में और इसको मुझे बदलना है सेकंड में। तो 1 किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं? 1000। एक घंटे में 60 मिनट, हर मिनट में 60 सेकंड। ठीक है, तो 1 किलोमीटर में 1000 मीटर और एक घंटे में 60 60 3600 सेकंड। दो जीरो से दो जीरो गए तो ये 10 आ गया, नीचे 36 आ गया। 2 से कट गया 5 बार, 2 से कट गया 18 बार, तो ऐसे आता है पांच बटे अट्ठारह। सवाल नंबर 11। हाँ, ठीक है, चलिए, दो स्टेशन है S1 और S2, नाम दे देते इनका, है ना। इसका नाम दे दिया हमने S1, इसका नाम दे दिया आपने S2। इनके बीच की दूरी कितनी है? तो इनके बीच की दूरी है एक सौ पंचानवे किलोमीटर। एक train स्टेशन S1 से चार बजे निकलती है, इधर से train निकलती है चार बजे और उसकी चाल है पैंसठ। इधर से train निकलती है पांच बजे और इसकी चाल है पैंतीस। दोनों train कितने बजे मिलेंगी? देखो, पहले तो दोनों को सेम टाइम पे लाओ, एक चार बजे निकली, एक पांच बजे निकली, तो भाई ये चार बजे निकली तो मान लो ये यहां पहुंच गई, क्योंकि इसकी चाल ही पैंसठ है, यानी इसने पैंसठ किलोमीटर की दूरी तय कर ली। एक सौ पंचानवे में से पैंसठ गया, एक सौ पंचानवे में से पैंसठ गया तो बचा कितना? एक सौ तीस। यहां से लेकर यहां तक की दूरी कितनी है? एक सौ तीस, क्योंकि टोटल दूरी कितनी थी? एक सौ पंचानवे। अब एक सौ पंचानवे, एक सौ तीस इनके बीच की दूरी बची है। ये पांच बजे यहां पहुंच गई, ये भी अब चलने को तैयार है। विपरीत दिशा है, चाल जुड़ेगी, तो विपरीत दिशा में चाल जोड़ो, पैंसठ और पैंतीस कितना हो जाएगा? सौ। क्योंकि ये भी किलोमीटर है तो ये किलोमीटर पर आवर चलेगा। एक दशमलव तीन घंटे बाद इनकी मुलाकात होगी। अब बहुत लोग यहां पे गलती करेंगे, मैं बिना आपके कमेंट देखे ही अनुमान लगा चुका था कि आप आंसर देंगे बी। ठीक है, आंसर क्या देंगे आप? बी, अधिकतर लोग। और जो बी आंसर दे रहे हैं, आपको ठंडे पानी से इस इसी समय रात में ही नहाने की बहुत जरूरत है। ठीक है, क्यों भाई? एक दशमलव तीन घंटे का मतलब किसने कहा कि एक घंटे तीस मिनट होता है, है ना? एक दशमलव इस हिसाब से तो अगर तुम्हें एक दशमलव आठ कहा जाए तो क्या तुम एक घंटे अस्सी मिनट कर दोगे उसको, है ना? क्या एक दशमलव नौ कहा जाए तो तुम एक घंटे नब्बे मिनट कर दोगे? बिल्कुल नहीं, है ना। एक दशमलव पांच घंटे का मतलब होता है डेढ़ घंटा। ठीक है, अगर ये सवाल ऐसा होता ना, अगर ये ऐसा होता तो इसका मतलब तीस है। ये फिलहाल दशमलव है, ये घड़ी नहीं है, ये दशमलव है। तो देखो, आप इसको ऐसे समझो कि ये आप इसको ऐसे कर लो कि भाई तेरह बटे दस है, या फिर इसको ऐसे कर लो कि एक और तीन बटे दस है। दशमलव तीन को क्या मैं तीन बटे दस लिख सकता हूं? तीन बटे दस, और इसको मिनट में कन्वर्ट करो, इसलिए किससे गुणा करो? साठ से। जीरो से जीरो कटेगा तो ये वास्तव में एक घंटे अट्ठारह मिनट है, छह तीन अट्ठारह। एक घंटे अट्ठारह मिनट बाद इनकी मुलाकात होगी, तो पांच बजे ही दोनों चल रही है।
तो पांच बजने के बाद एक घंटे अट्ठारह मिनट और जोड़ दिए जाए तो छह घंटे छह बजकर अठारह मिनट पर इनकी मुलाकात होगी। तो भाई डी आपका आंसर बिल्कुल सही है। हो गया मोए मोए। <laughs> कोई आनंद मंगल में कमी तो नहीं है। ये एक दशमलव तीन घंटे है, एक घंटे तीस मिनट नहीं है, इसको मिनट में बदलना पड़ेगा। तो एक घंटे अट्ठारह मिनट। ठीक, चलिए अगला। इसीलिए आज हमने सुबह सुबह, आज जब मैं एप्लीकेशन पर सुबह क्लास ले रहा था तो मैंने सबसे पहले आज की क्लास की शुरुआत ही यही करी कि आज वसंत पंचमी है, सरस्वती माँ का दिन है, वो सबको सद्बुद्धि दे। यही हमारी बस उनसे प्रार्थना है कि हमारे नन्हे मुन्ने बालक और बालिकाओं को सद्बुद्धि दे। <laughs> नहा लेना, पाप धुल जाएंगे तुम्हारे। चलो, टाइप चेंज हो गया है। 142 की यात्रा करते हुए रेलगाड़ी 38 पर विपरीत दिशा, आधी लंबाई वाली दूसरी चाल 6 सेकंड में। यह एक रेलवे प्लेटफॉर्म, ये अपने आप में ना दो सवाल है, एक तीर से दो दो निशाने यहाँ पे मारे जा रहे हैं। तो आपको पहले केवल यहां तक सॉल्व करना है, आगे पढ़ना भी मत। पहले इतना सॉल्व करो, सारी जानकारी जुटाओ, फिर उसके आगे बढ़ो। ठीक है, देखो 142 किलोमीटर पर यात्रा करते हुए एक रेलगाड़ी 38 की विपरीत दिशा से, इसकी आधी लंबाई की, जैसे हम माने कि भैया एक train की लंबाई अगर 2x है तो दूसरी इसकी आधी होगी, अगर एक दो है तो एक उसकी आधी होगी, तो एक को 2x मान लिया, इसको x मान लिया, है ना। कैसी दिशा है? विपरीत है, विपरीत में चाल जुड़ेगी, तो एक की चाल 142 है, एक की चाल 38 है, इंटू में आ जाएगा पांच बटे अट्ठारह, और दोनों ने एक दूसरे को कितने समय में पार करा है तो 6 सेकंड में पार किया है। क्लियर इतनी बात? ठीक है, तो 2x और x कितना हो जाएगा, ये आपका 3x हो जाएगा। 142 और 38 को जोड़ोगे 4 3 7 और 8, यानी हो जाएगा 180, ये हो जाएगा पांच बटे अट्ठारह, ये हो जाएगा आपका 6। 18 से कटेगा 10 बार, 50 बार, 50 और 6 का गुणा कर दोगे तो कितना आ जाएगा, 50 और 6 का गुणा कर दोगे तो 300 आ जाएगा, यानी x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, x की वैल्यू 100 आ जाएगी। ठीक है, इसका मतलब एक train की लंबाई 200 है और एक train की लंबाई कितनी है तो 100 है।
ठीक है भाई, यदि यह एक रेलवे प्लेटफॉर्म को भी 45 सेकंड में पार कर जाए, कौन? वो पहली वाली ही train है ना। यहां पे कौन की किसकी बात चल रही है? वही train जिसकी चा, जिसकी लंबाई 200 है और उसकी चाल 42 किलोमीटर प्रति घंटे। जनरली ऐसे केस में जो पहली train है उसी की, क्योंकि उसी train ने अपनी आधी लंबाई वाली train को पार करी और अब वही train प्लेटफॉर्म को पार करेगी। तो यहां से आपका दूसरा सवाल शुरू होता है कि यही train, यानी ये 200 मीटर लंबी train एक प्लेटफॉर्म को पार करती है। अब प्लेटफॉर्म की लंबाई तो हमें पता नहीं, पता होती तो जोड़ देते। तो यही train एक प्लेटफॉर्म को पार करेगी, इसकी चाल कितनी है? 142, और प्लेटफॉर्म की चाल तो होगी नहीं, अब मत बोलना प्लेटफॉर्म भी दौड़ेगा क्या। और दोनों एक दूसरे को कितने सेकंड में पार करती है? 45। इसको हल करने से मुझे प्लेटफॉर्म की लंबाई पता चलेगी। तो मैं इसको उठा के उधर ले जा रहा हूं, जगह की थोड़ी सी कमी है। तो ये 45 आ गया, ठीक है। जो फर्स्ट वाली train है इसकी चाल 142, इसको पांच बटे अट्ठारह से उड़ा देते हैं, ठीक है। अब इसको सॉल्व करो तो ये हो जाएगा नौ पांच पैंतालीस, नौ दूनी अट्ठारह, फिर दो से ये कैंसिल हो जाएगा 71 बार, है ना। फिर ये हो जाएगा पांच और पांच पच्चीस, तो पच्चीस एकम पच्चीस, और 175 में आप दो जोड़ोगे तो 177, और ये जो 200 है उधर जाके माइनस हो जाएगा, तो आपके पास जो प्लेटफॉर्म है इसकी लंबाई आ जाएगी 1575। प्लेटफॉर्म की लंबाई कितनी है? 1575, 1575। अब बोलो, ठीक है। ऐसे ये दो सवाल थे। यही वाली train ने अपने से आधी लंबाई की train को पार करा और यही train ने एक प्लेटफॉर्म को पार किया। प्लेटफॉर्म की लेंथ हमें पता नहीं, 45 सेकंड में पार किया, चाल इसकी 142, पांच बटे अट्ठारह, पंद्रह सौ पचहत्तर, one five seven five. Maths foundation Hindi English दोनों मीडियम में होता है, आपको लैंग्वेज का इशू नहीं आएगा उसमें। ओके, क्लैरिटी होनी चाहिए भाई, सवाल कैसा भी हो क्लैरिटी से चलोगे आप कभी गलती भी नहीं करोगे, कंफ्यूज भी नहीं होंगे। दो रेलगाड़ियां हैं 40 और 32 से विपरीत दिशा, तेज वाली गति धीमी वाली train में बैठे व्यक्ति को 15 सेकंड। देखो अब हम इस मोड पे आ गए कि एक train के अंदर बैठे हुए व्यक्ति को दूसरी train पार कर रही है। फिलहाल इतना समय नहीं है कि मैं आपको पूरा डिटेल बताऊं इसका, आप फिलहाल बस इतना याद रखो, कभी भी आप इसमें यह मत देखो कि फास्ट train में बैठी है कि स्लो train में बैठे व्यक्ति बैठा है। हमेशा याद रखें जिस train के अंदर व्यक्ति बैठा होता है, जिसके अंदर आदमी बैठा है, उस train की लंबाई हमेशा जीरो ली जाती है, क्योंकि हम उस train को पार कर ही नहीं रहे, हम तो उस आदमी को पार कर रहे हैं और आदमी की कोई लंबाई होती नहीं। जिस train में आदमी बैठेगा उसकी लंबाई हमेशा जीरो लेंगे, दिया हो तो ठीक, ना दिया हो तो भी ठीक, उसकी जरूरत ही नहीं है, ये हमेशा ध्यान रखना। तो देखिए सबसे पहले दिशा पकड़िए, विपरीत दिशा है, विपरीत दिशा मतलब L1, L2, S1, S2 बराबर में टाइम, ठीक है। अब आप समझना भाई, एक train फास्ट है, एक train स्लो है। आदमी किसमें बैठा है? धीमी चलने वाली train में बैठा है, यानी स्लो train की लंबाई हम क्या लेंगे? जीरो। तो हमें पता क्या करना है? फास्ट। तो फास्ट train को L1 ले लेता हूं और L2 को मैं क्या ले लूंगा? जीरो। तो जीरो को लिखने की जरूरत नहीं है। विपरीत दिशा में चाल जुड़ेगी तो 40 और 32, 40 और 32 को डायरेक्ट 72 लिख देता हूं, पांच बटे अट्ठारह और बराबर में पार करने में लगा समय यानी 15। तो इसको उठा के उधर ले गए, 72, 5 और 18, इससे आपको डायरेक्ट आंसर की प्राप्ति हो जाएगी। 18 से कैंसिल हुआ 4 बार, 20 और 15 300। तो जो फास्ट train है उसकी लंबाई क्या होगी? 300। और स्लो train का अगर आपसे पूछते तो उसका आंसर बताया ही नहीं जा सकता, उसका आंसर आप can not be determine होता, तय नहीं किया जा सकता। बहुत सिंपल लॉजिक है, जिस train में आदमी बैठे उसकी लंबाई जीरो, तो जब वो train को ही हम जीरो मान रहे हैं तो L2 कुछ रहेगा ही नहीं, तो जो आंसर आएगा वो फास्ट train का ही आएगा, वो तेज गति वाली train का ही आएगा। <clears throat> ठीक है, बस। चलो अगला, ये भी एक बड़ा ही प्यारा सवाल है, पढ़े इसको बड़े ही प्रेम से। हाँ, खंबे की लंबाई तो नहीं जोड़ोगे, खंबे की लंबाई नहीं, खंबे की ऊंचाई होती है, खंबे को कैसे पार करोगे? प्लेटफॉर्म की लंबाई होगी, पुल की लंबाई होगी, जुड़ेगा, खंबे की लंबाई को कभी नहीं लेते। हाँ, बहुत सारी चीजें train चैप्टर में जब मैं पढ़ाता हूं बेसिक से, तो पहले दिन की क्लास में तो बहुत गुदगुदा देता हूं बच्चों को मैं, बहुत तरह तरह के उदाहरणों की बात करते हैं। चलती train के सामने अगर आदमी आ जाए तो कई लोग उसको भी उड़ा देते हैं, तो बहुत चीजें हैं। आज एप्लीकेशन पे ऐसी मजाक मजाक में प्रॉफिट एंड लॉस में डिस्काउंट आया था, है ना। आप में से कई लोग होंगे जो maths फाउंडेशन में पढ़ते होंगे, तो हमने आज डिस्काउंट को बहुत गहराई से समझा था कि कैसे हिंदुस्तान का आदमी और डिस्काउंट का संबंध है। फिर हमारी माताएं और बहनें आती हैं तो फिर तो फोड़ के रख देते हैं डिस्काउंट जैसी चीज को। तो मजा है, इसी चीज का मजा है।
रेलवे का ऑफलाइन बैच नरेंद्र आप ऑफलाइन चालू हो रहा है इसी महीने में, आके आप जानकारी ले लीजिएगा। हाँ, ये सवाल मैं पिछले तीन चार सालों से करा रहा हूं और ये एक संयोग है कि अपनी ये सवाल आपको आज से दो साल पहले जो maths की किताब छपी उसमें भी मिलेगा, आज से तीन चार साल पहले जब मैं maths फाउंडेशन पढ़ा रहा था तब भी मिलेगा। और ये एक संयोग है कि वही सवाल SSC GD की परीक्षा में सेम विदाउट नंबर चेंज होके ये आपको मिला है। और मैं अगर आप अपनी अंक गणित, एक एडवांस की किताब एक अंक गणित की किताब है, आपने बात निकाल दी इसलिए मैं दिखा देता हूं, या तो ये train चैप्टर में होगा या फिर ये समय दूरी चैप्टर में होगा, है ना। तो 207 या 235 नंबर पेज पे आप इस चैप्टर को ढूंढ लेना, ये सेम सवाल आपको किताब में मिलेगा सेम सॉल्यूशन के साथ, और ये आपने ही कमेंट में मुझे याद दिलाया है। <clears throat> चलिए, यहां पे बड़ी सिंपल बात है, हम करते क्या है कि एक train 80 चल रही है, एक पंचानवे चल रही है, यानी ये train हर घंटे 15 किलोमीटर ज्यादा चल रही है। भाई एक 80 चलेगी, एक पंचानवे, अगर एक train हर घंटे 15 किलोमीटर ज्यादा चल रही है तो 180 किलोमीटर ज्यादा चलने का मतलब क्या है? एक घंटे में 15 किलोमीटर, तो 180 किलोमीटर चलने का मतलब है 12 घंटे, यानी दोनों train 12 घंटे चली होगी। तो 80 वाली train भी 12 घंटे चली, पंचानवे वाली train भी 12 घंटे चली, तो दोनों 12 घंटे चली, तो कितनी दूरी तय करी? 8 और 9 17, यानी 175, और यहां 12 का गुणा करिए, आंसर 2100 आएगा, क्योंकि मुझे भी रटा हुआ है। ठीक है, मैं भी 5 साल से सवाल पढ़ा रहा हूं। ठीक है, ओके। चलिए भाई, दो train है, एक्स वाई से एक दूसरे को 600 किलोमीटर दूर है, एक्स से 225 किलोमीटर की दूरी पर एक साथ करते हैं, बी को यात्रा करने में 8 घंटे लगे, तो ए को कितना लगेगा? इस सवाल को छोड़ो, ये तो बहुत नॉर्मल सवाल है, आप होमवर्क में लेना। ये सवाल जरूर मैं आपको करके बताता हूं, अंतिम सवाल है आज का हमारा, इसको पढ़िए, इसकी बहुत बढ़िया ट्रिक है। देखो क्या होता है, जब दो ट्रेनें, एक यहां से यहां तक पहुंची, एक train यहां से यहां तक पहुंची, यहां एक दूसरे को पार करने के बाद ये वाली train यहां गई और ये वाली train यहां गई। इस train को यहां से, इस मीटिंग पॉइंट से यहां तक जाने में 4 घंटे 48 मिनट लगे और इस train को यहां से यहां आने में 3 घंटे 20 मिनट लगे। तो इसीलिए इसका नाम रखा है कि जब दो train मिलती हैं तो इसका एक बहुत बहुत सुंदर तरीका है, स्पीड 1 स्पीड 2।
टाइम टू, टाइम वन और ये अंडर रूट में। बहुत कमाल की ट्रिक है और ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत आता है, इसलिए आपको मैं बता रहा हूं, ठीक है, याद रखना। एस वन एस टू ये अब कैसे बना बताने का समय फिलहाल नहीं है। maths फाउंडेशन में आपको मैंने ये प्रूव करके दिखाया है कि ये कैसे आता है। फिलहाल आप बस आम खाएं, गुठली को छोड़ें। एस वन एस टू यानी चाल उसके समय के विपरीत होता है, टाइम वन टाइम टू और अंडर रूट, है ना। अब यहां पे आप क्या करिए, इनको पहले भिन्न में बदल लो या मिनट में बदल लो। जैसे आपका टाइम वन जो है वो चार घंटे अड़तालीस मिनट है, तो साठ से भाग दे दो, है ना। तो बारह चौक अड़तालीस, बारह पंजे साठ, पांच इंटू चार बीस और चार, तो ये आ जाएगा आपका चौबीस बटे पांच टाइम, ठीक है। टाइम वन आपका क्या आएगा, चौबीस बटे पांच। फिर टाइम टू पर आओ, तीन घंटे बीस मिनट, तो बीस तिया साठ, तीन तिया नौ और एक दस, तो ये आ जाएगा आपका दस बटे तीन। तो टाइम टू क्या आ जाएगा दस बटे तीन। बस इनको रख दो। एक train की चाल पैंतालीस है, दूसरे की चाल क्या है? एक train की चाल क्या है पैंतालीस, दूसरे की चाल मुझे नहीं पता। टाइम वन नीचे आएगा तो टाइम वन नीचे आएगा यानी चौबीस बटे पांच, टाइम टू ऊपर जाएगा तो ये ऊपर आएगा दस बटे तीन, ठीक है। अब इसको आप सॉल्व करोगे, ये पैंतालीस हो गया, इसको मैं एक्स नाम दे देता हूं। देखो दस ऊपर रहेगा, तीन नीचे, चौबीस नीचे रहेगा, पांच ऊपर। इसको सॉल्व करो, ठीक है। तो क्या करोगे आप, दो से इसको उड़ा सकते हो पांच बार, दो से उड़ा सकते हो बारह बार, पांच और पांच पच्चीस, पच्चीस किसका वर्ग होता है, बारह तिया छत्तीस, छत्तीस किसका वर्ग होता है, पांच से कट गया नौ बार और नौ इंटू छह चौवन, तो दूसरी train की चाल कितनी है फिफ्टी फोर, चौवन। हाँ सतीश, छब्बीस तारीख से वो बैच चालू हो रहा है जो आपने ले लिया है, छब्बीस से लाइव क्लास आप अटेंड करना, एक सुबह एक शाम। ओके भाई, आया मजा? पच्चीस, पांच का वर्ग, बारह तिया छत्तीस, छह का वर्ग, पांच से कटा नौ बार, नौ इंटू छह चौवन, तो इस train की चाल क्या है फिफ्टी फोर है। सो, आज का सेशन हम यहीं समाप्त करते हैं। इसकी पीडीएफ मैं दो मिनट के अंदर यहां पे शेयर कर रहा हूं, डाउनलोड कर लेना है जो भी पढ़ाया है। और अब हम अगला जो टॉपिक उठाएंगे वो समय कार्य, और समय कार्य में बारी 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 से जो सवाल आते हैं ऑल्टरनेट, ये पूरा शेड्यूल है, नोट कर लेना। इस हिसाब से हमारी अब आगे की सारी क्लासेस होंगी। और कल अगर क्लास कल कल या तो ये सेशन होगा या फिर समय कार्य, और अगर कल नहीं हुआ तो ये परसों होगा, है ना।
इसकी परसों होने की संभावना ज्यादा है, तो 16 फरवरी को रात 8 बजे, ठीक है। मैं आपसे एक स्पेशल मुद्दे पर बात करूंगा कि क्या रेलवे की आने वाली परीक्षाओं की तैयारी कैसे की जाए और क्या सबकी तैयारी एक साथ कर सकते हैं, क्योंकि ये बहुत लोगों का कंफ्यूजन है, तो इसकी हम बात करेंगे। और 26 फरवरी से विनर्स के एप्लीकेशन पर रेलवे का धमाकेदार बैच चालू हो रहा है, बहुत ही कम फीस में, जो मैंने आपको बताया, और सारी सुविधाएं, सारे 11 टीचर्स आपको इसमें मिल रहे हैं। हर विषय लाइव और इंडिविजुअल पढ़ाया जाएगा, है ना। बेसिक से, जीरो लेवल से लाइव क्लासेस, बाद में रिकॉर्डेड देख लो, प्रीवियस ईयर्स के प्रश्न, मॉक टेस्ट, नोट्स, मटेरियल, सब कुछ इसके अंदर है, सब कुछ मिलेगा आपको, है ना। और मेरा एक maths का नया बैच चालू हो रहा है, अगर आप दोनों साथ में ज्वाइन करना चाहते हो तो 999 और सिर्फ maths का करना है तो 499। और ये विनर्स की टीचर्स की टीम है, ये हमारी सारी किताबें हैं। आप अगर maths की, रीजनिंग की मेरी किताबें चाहिए और सभी मतलब biology, history, computer, English, reasoning, तो आप इन्हें ऑर्डर कर सकते हैं। हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम सभी में उपलब्ध है, है ना। अगर आपको कोर्स लेना है तो WiNNERS Institute ऐप, और अगर आपको किताबें ऑर्डर करनी है तो विनर्स पब्लिकेशन ऐप, इनके माध्यम से आप कर लीजिएगा। ठीक है भाई, तो उम्मीद करते हैं आज के सेशन में आपको पुनः हर दिन की तरह आनंद प्राप्त हुआ होगा। कमेंट करके बताइएगा आज का सेशन कैसा लगा। कल हम मिलते हैं इसके आगे और नए टॉपिक को आगे बढ़ाएंगे। फिलहाल बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद। खुश रहिए, मस्त रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।